हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के पहले दो धमाकेदार वीडियोस इनको जरूर स्टडी कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड येस, कल के दिन का जो आखिरी वीडियो है तब से लेके अभी तक कमेंट सेक्शन में बहुत सारे रिक्वेस्ट आ चुके हैं, सर हमारी इंडियन कंपनी विदेश में लिस्ट होने जा रही है, उसका वहाँ पे IPO आने वाला है, तो इससे रिलेटेड एक प्रॉपरली वीडियो बना देना, कंपनी को क्या फ़ायदा हो सकता है, क्या-क्या कंपनी को इससे चलते नुकसान भी हो सकता है, सारी बातें अभी आप लोगों को इस वीडियो में, एक ही वीडियो में, मतलब आपको और कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो लंबा हो सकता है क्योंकि मैं आप लोगों को प्रॉपरली क्या-क्या स्टेजेस रहते हैं वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए एंड अगर नहीं पता है तो मैं इस वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा एंड मैं बाद में हम लोग उस आर्टिकल को पढ़ेंगे जिससे रिलेटेड ये न्यूज़ सामने आई है, तो फिर आप लोगों को कोई ब्लैंक कंसेप्ट नहीं रहने वाला है, सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे पहले मैं बता दूंगा। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए दोस्तों क्या होता है, यह है यूएसए, अमेरिका, राइट, उसका अपना बाजार रहता है, ये इंडियन मार्केट है, ठीक है। अभी देख लेना जो इंडियन कंपनी है दोस्तों, इंडियन कंपनी मतलब आप समझ रहे हो इंडिया वाली कंपनी, अगर उसको अमेरिका में यहाँ पे जाना है एंड अगर उसको वहाँ पे लिस्ट होना है, राइट, तो वो कर सकता है ऐसे। ऑब्वियसली आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशन रहते हैं उसके मुताबिक ये चीज़ें वो कर सकते हैं। एंड जो भी इंडियन कंपनी दोस्तों अमेरिका में लिस्ट होती है उसके आगे आप लोगों को मिलेगा क्या पता है, एक शब्द मिलता है ADR। ये क्या होता है सब कुछ आप लोगों को पता चलेगा। इतना आप लोगों को अभी तक समझ गया होगा क्या कि अगर आपकी एक इंडियन कंपनी है, राइट, चलो मेरी कंपनी ऐसे पकड़ लेते हैं SMKC, ठीक है, इस चैनल का नाम है SMKC। अगर मुझे इंडियन मार्केट में लिस्ट होना है मैं हो सकता हूँ, हो सकता हूँ, कंडीशंस रहेंगे, सेबी के गाइडलाइंस रहेंगे, राइट, जो 1956 जो एक्ट है वो स्क्रूटिनी है वो कंप्लीट करना पड़ेगा मुझे सिक्योरिटीज़ की अगर मैं बात करूँ तो, एंड मैं लिस्ट हो सकता हूँ। वैसे अमेरिका में मुझे जाना है तो अमेरिका में क्या रहता है दोस्तों, तो आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि उनके रूल्स रहते हैं एंड जैसे ही हो जाएगा SMKC के आगे क्या रहेगा, उस शेयर के नाम के आगे क्या लिखा जाएगा, ADR। ADR मतलब आप इतना पकड़ लेना कि ये इंडियन कंपनी है वो वहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रही है। मैं हमारे हिसाब से यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे सर अगर यूएसए की कंपनी रहेगी, ठीक है, और वो अगर इंडिया में आके लिस्ट हो, हो रही है तो उसके आगे कुछ ऐसा होगा नहीं, उसका कुछ नहीं है। अभी मैं कुछ एग्जांपल देना चाहूँगा, फाइज़र, फाइज़र कंपनी आपको पता है अमेरिका वाली है, वो यहाँ पे भी है। नेस्ले की अगर बात करें वो भी विदेश की कंपनी है, यहाँ पे भी है। यूनिलीवर की मैं बात करूँ उसका नाम हिंदुस्तान यूनिलीवर यहाँ पे भी है। बाटा की मैं बात करूँ वो भी विदेश की कंपनी है, वो बाटा इंडिया के नाम से करते हैं, तो उसके आगे ऐसा कुछ यहाँ पे लिखते नहीं। हाँ, बट अगर हमारी इंडियन कंपनी अगर वहाँ पे जाएगी, यूएसए में जाएगी, तो उसके आगे आप लोगों को ADR देखने को मिलेगा, वो डिपॉजिटरी रिसिप्ट्स रहते हैं। सो इतना तो आपको समझ में आ गया है। देन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़, देखिए हमारे इधर क्या रहता है, सेबी रहता है, राइट। ये सब कुछ चीज़ें चेक करने के लिए एक हेड बॉडी होती है कि नहीं, इंश्योरेंस के लिए IRDAI, रहती है, बैंक के लिए आरबीआई होता है, राइट। वैसे ही अगर हम लोग Stock Market का हेड बॉडी किसको बोलते हैं, यहाँ पे सेबी को बोलते हैं। सेबी सब कुछ ध्यान रखेगा, कोई गड़बड़ हो रही है नहीं होगी, एक्शन लेना है नहीं लेना है, ये सब कुछ सेबी करेगा। तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे होता है S E C, security exchange commission, S E C. तो एस ई सी के कुछ गाइडलाइंस रहेंगे, उसके मुताबिक आप लोगों को अगर इंडियन कंपनी ना आप वहाँ पे जाके अगर आपको फंड जुटाना है, IPO लाना है, तो इनके भी कुछ रूल्स रहेंगे, वो कंप्लीट यहाँ पे करने पड़ेंगे। सो, अभी तक आपको एक रफली अंदाज़ा यहाँ पे आ चुका है। कुछ कंसेप्ट मैंने आपको बोले हैं, वही कंसेप्ट अभी मैं अभी आप लोगों को ये स्क्रीनशॉट प्ले करके अभी दिखाने वाला हूँ, तो आपको इजीली समझ में यहाँ पे आ जाएगा। एंड बाद में आर्टिकल पढ़ूंगा तो वापस रिवीजन होके आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आएगा कि एग्जैक्टली यहाँ पे क्या-क्या होने वाला है। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। अभी हम लोग वो सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ना स्टार्ट करेंगे। अभी आपको बाउंसर तो नहीं जाएगा, जितना इंपॉर्टेंट था उतना मैंने आप लोगों को सिखा दिया। देखिए सबसे पहले क्या मैंने बोला था, A D R. A D R मतलब American depository receipt. Yes, American depository receipt की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जो बाहर की कंपनी वहाँ पे आके अगर लिस्ट होती है तो उसके आगे हम लोग को ये ए डी आर देखने को मिल जाएगा। ऐसे हमारे कंपनीज भी हैं। यस, कौन से वाले, ये देखिए आप लोगों को मैं दिखाना चाहूँगा। इन्फोसिस क्या हमारी कंपनी, यस इन्फोसिस के आगे देखिए क्या लिखा है, ADR. ये ट्वेंटी थ्री रुपीज़ नहीं, ये डॉलर से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आज के रेट के हिसाब से। आईसीआईसीआई बैंक का ADR अमेरिकन बाजार में है। टाटा मोटर उसका ADR भी है। और कौन सा है, विप्रो, उसका भी ADR है। ऐसे बहुत सारे, एचडीएफसी बैंक की अगर मैं बात करूँ उसका ADR है। ऐसे आपको बहुत सारे कंपनीज मिल जाएंगे इंडियन मार्केट की मैं बात करूँ तो, जो विदेश में लिस्टेड है। और कौन कौन से, एक्सिस बैंक का भी ADR आपको मिल जाएगा, डॉक्टर रेड्डीज का भी मिल जाएगा। और मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि कौन कौन से ADR वहाँ पे आते हैं, कुछ गिने चुने ही है। सो, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, इसका सबसे मेन चीज़ क्या देखिए, ये सारे कौन से कंपनी, ये इंडियन कंपनी है, इन चीज़ों को याद रखना। सो इंडियन कंपनी जब वहाँ पे जाएगी तो आपको इसके आगे ऐसा ADR देखने को मिलेगा, वो डिपॉजिटरी रिसिप्ट हम लोग को ये इश्यूज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। देन जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, क्या बताया था, US security and exchange commission SEC, जैसे मैंने आपको बताया था सेबी कैसी हेड बॉडी है, तो ये है दोस्तों SEC। सो इतना तो अभी आप लोगों को पता चल गया होगा। तो चलिए अभी हम लोग आ जाते हैं आर्टिकल के ऊपर। अभी आपको कुछ भी बाउंसर नहीं जाएगा, अभी ये आर्टिकल बहुत ही छोटा है, आप लोगों को समझ में आएगा। तो हमारे इंडियन की कौन सी कंपनी आप देख सकते हो, एक बहुत ही बड़ा IT कंपनी जिसका नाम है कोफोर्ज। आप लोगों तक ये न्यूज़ आ भी गई होगी, ये कल के दिन की ही न्यूज़ है देखा गया तो। तो कोफोर्ज की अगर बात करें दोस्तों, आप देख सकते हैं has filed a paper with the United State, क्या लिखा है, SEC मतलब सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन। हमारा सेबी कैसे है वैसे वहाँ पे पेपर जा चुके हैं। किसके लिए पेपर, तो IPO के लिए। IPO क्यों लाया जाता है, ऑब्वियसली फंड उठाने के लिए। एंड क्या लिखा है, via American depository receipt ADR route के थ्रू यहाँ पे वो IPO लाने जा रहे हैं। एंड SEC के वहाँ पे उन्होंने पेपर भी जमा कर दिए। किसने किए, कोफोर्ज। अभी ये मैं डायरेक्टली पढ़ लेता तो आपको बाउंसर चला जाता। अभी आप लोगों को ये सब कुछ चीज़ें समझ में यहाँ पे आ चुकी है। सो कोफोर्ज क्या करने वाला है, पैसा उठाने वाला है। IPO मतलब क्या रहता है, बाजार में आके आप लोग अपने शेयर्स दे देते हो, OFS ला सकते हो, फ्रेश इशू ला सकते हो।
वो पैसा जाएगा कंपनी के पास या फिर प्रमोटर के पास। वही चीज़ वो अभी कहाँ पे करने वाले, विदेश में करने वाले। तो कोफोर्ज हमारे मार्केट में ऑलरेडी लिस्टेड है। तो जैसे मैंने आपको कहा था ADR मतलब क्या रहेगा, ये कंपनी इंडियन वाली कंपनी होनी चाहिए। तो कोफोर्ज तो आप लोगों को पता है, चलो नहीं भी पता है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। सो दोस्तों ये देखिए हम लोग आ चुके हैं, कहाँ पे आ चुके हैं, विकीपीडिया के ऊपर। तो कोफोर्ज की अगर मैं बात करूँ, ये देखिए क्या लिखा है, फॉर्मरली अगर हम लोग बात करें पुराने इसमें NIIT technology आप लोगों ने सुना होगा, यस उसी का नाम कोफोर्ज है। इज एन क्या लिखा है, Indian multinational information technology company, Indian company है जो कि आपको नोएडा में देखने को मिलेगी, राइट। उसी के साथ साथ यूएसए में भी देखने को मिलेगा। बट है कौन सी कंपनी, इंडियन कंपनी है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एनएससी के ऊपर भी लिस्टेड है। ये देखिए आप विकीपीडिया जाओगे ना कोफोर्ज से रिलेटेड, ये देखिए सारा चीज़ मिलेगा। कहाँ पे ट्रेड करता है, एनएससी बीएसई, पब्लिक वाली कंपनी है। देन आप लोग इसका कोड भी देख सकते हो, इंडस्ट्री आईटी सेक्टर से जुड़ी हुई है। अर्लियर NIIT टेक्नोलॉजीज अगर हम लोग बात करें कंपनी कितनी पुरानी है, लगभग 30 साल आप बोल सकते हैं रफली एक्सपीरियंस है इस कंपनी का। हेडक्वार्टर आप लोग देख सकते हो कहाँ पे प्ले करता है, वर्ल्ड वाइड आप इनकी सर्विसेज देख सकते हो। रिसेंटली सीईओ कौन है, चाहो तो इनके बारे में आप लोग पढ़ सकते हो, चाहो तो नहीं, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो पढ़ना ही पड़ेगा। कंपनी आईटी वाली है तो करती क्या है, digital supply chain, artificial intelligence. बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में भी पूछते रहते हैं सर एआई से रिलेटेड, ये देख लेना इनका भी बिजनेस है। क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर, डेटा मैनेजमेंट, ये सारा डेटा इनका, मतलब ये इनका काम है। लगभग इक्कीस हज़ार से भी ज़्यादा एम्प्लॉयज़ इस कंपनी में काम करते हैं। सो क्या ये ये एक इंडियन कंपनी है जो कि ऑलरेडी हम लोग को अंदाजा आ गया था, क्यों? क्योंकि ये ADR की बात यहाँ पे कर रहे थे। सो यहाँ पे भी वही चीज़ लिखी हुई है, आप लोग देख सकते हैं NIIT टेक्नोलॉजी अर्लियर इसका अगर हम लोग नाम की बात करें तो। सो दोस्तों इस IPO की साइज़ की अगर हम लोग बात करें तो ये देख लेना लगभग 100 मिलियन डॉलर का ये IPO हो सकता है। एक्सपेक्टेशन चल रही है, एग्जैक्टली अभी तक तो पता नहीं है। एंड ऑब्वियसली कोई ना कोई अपना स्टेक बेचेगा तो कौन है, ये देखिए सारी पॉसिबिलिटी की बात हो रही है। तो कौन यहाँ पे हो सकता है, यहाँ पे बैरिंग की अगर हम लोग बात करें, Baring and other selling share holders, ये शायद से अपना स्टेक यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हल्का कर सकते हैं। तो कितना स्टेक है इनके पास? सो दोस्तों स्टेक के हिसाब से बात करें तो Baring P Asia currently hold how much, 50.2% stake in a Coforge. So हम लोग कह सकते हैं बहुत ही अच्छा खासा हिस्सा है इनके पास। एंड यही यहाँ पे हम कह सकते हैं, यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ऑफर दे सकते हैं। सो दोस्तों जितना भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ था वो मैंने आप लोगों के सामने स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे रख दिया, तो आपको एक सिनेरियो समझ में आ गया होगा। सो, अभी नेक्स्ट सवाल ये भी आता है, सर इसका फ़ायदा क्या है? फ़ायदा तो ऑब्वियसली यहाँ पे रहेगा जो फंड उठाने से रिलेटेड है। एंड इसमें रिस्क क्या रह सकती है? यस, रिस्क मैं अभी आप लोगों को बताना चाहूँगा। देखिए दोस्तों, जो अमेरिकन बाजार में लिस्ट होना ये कोई बच्चों का खेल नहीं है। क्यों मैं बताना चाहूँगा, ये जो मैंने अभी आप लोगों को नाम दिखाया था ना, कौन सा नाम, थोड़ा सा पीछे आना चाहूँगा तो आप लोगों को मिल जाएगा।
ये देखिए, ये जो नाम है ना दोस्तों US security exchange commission SEC, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। अगर थोड़ा बहुत भी यहाँ पे गड़बड़ हुआ दोस्तों तो बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्शन ये यहाँ पे लेते हैं। सो इसीलिए मतलब बोलते हैं ना, यूएस मार्केट में जाना एंड लिस्ट होना और परफॉर्मेंस देना इतना भी ईजी नहीं होता है। सो हम लोग कह सकते हैं एज अ शेयर होल्डर आप लोगों के लिए अच्छी बात भी है कि कंपनी को अभी सारी चीज़ें अच्छी तरीके से फुलफिल करनी पड़ेगी। बीच में आप लोगों को पता भी होगा कि इन्फोसिस के ऊपर यहाँ पे विसल ब्लोअर ने बहुत बड़ा आरोप लगाया था। सारी चीज़ें यहाँ पे मतलब इन्फोसिस के यहाँ पे सारे इन्वेस्टिगेशन हो चुके थे, कुछ भी हाथ में नहीं लगा था। देन ऑडिट कमेटी रहती है, उनकी भी रिपोर्ट आई थी, कुछ भी हाथ में नहीं लगा था। स्टिल स्टॉक उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे रहा था क्योंकि इन्फोसिस का भी ADR है, तो obviously security exchange commission SEC का बयान आना अभी भी बाकी था, उनका इन्वेस्टिगेशन चालू था। एंड दोस्तों एसईसी का बयान जैसे ही सामने आया, स्टॉक सीधा रॉकेट बन गया, क्योंकि उनको पता है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट चेक करेंगे एंड यहाँ पे अगर गड़बड़ी कुछ पा गई तो इन्फोसिस काम से गया था। बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। एंड इनफैक्ट उन्होंने ये भी कहा, जो कंप्लेंट विसल ब्लोअर ने की थी इन्फोसिस के खिलाफ वहाँ पे, वो इतनी बेबुनियाद है कि हम लोग आगे जाके भी कोई इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट नहीं करेंगे, हम लोग इधर ही केस को क्या कर रहे हैं, क्लोज कर रहे हैं। उसके बाद इन्फोसिस भागना शुरू किया। सो मैं बताने का मकसद क्या है यहाँ पे कि एसईसी के अंडर यहाँ पे मतलब काम करना बहुत ही स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, इतना ईजी भी नहीं रहता है। सो ये देखा गया तो फ़ायदे वाली भी चीज़ है। फ़ायदे वाली मतलब आप अगर जहाँ पे जो कंपनी खुद से जा रही है तो उनको पता है कि कहाँ पे उनको क्या रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ने वाले हैं, इतना ईजी कारोबार होने वाला नहीं है। सो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं एक अच्छा पॉइंट भी as a investors point of view से अगर हम लोग बात करें, ये एक ज़रूर यहाँ पे रहने वाला है। बाकी अगर चीज़ें देखी जाए तो कोफोर्ज बहुत बार मैं वीडियोस बना चुका हूँ इससे रिलेटेड, बहुत ही कमाल की कंपनी है, आईटी सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है, राइट। इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे बीएसई के ऊपर आप लोगों को बहुत लंबा चार्ट पैटर्न मिलेगा। अभी तक के हिसाब से एनएसई के हिसाब से आप देख सकते हो 200% के रिटर्न है। कंपनी की बैलेंस शीट भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर आप लोग देखोगे यहाँ पे कर्जा लगातार कम होते हुए देखने को मिल रहा है। ये चीज़ें तो हम लोगों ने बहुत बार देखी ली है। सिर्फ बताने का मकसद इतना ही है कि कंपनी बिल्कुल भी मतलब खराब ऐसी नहीं है, बहुत ही कमाल की कंपनी। शॉर्ट टर्म बोरिंग भी आप देख सकते हैं जीरो ही है। सो कंपनी के रिसेंटली भी प्रॉफिट एंड लॉस अगर आप देखोगे पिछले साल के हिसाब से 400 करोड़, 444 करोड़, 456 करोड़, 525 करोड़, तो अच्छा ही परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिला है। सो बहुत ही कमाल की बात है दोस्तों एंड बहुत अच्छी बात है कि इंडियन कंपनीज अमेरिका में अभी हम लोग को जाते हुए देखने को मिल रहा है एंड एक और नया ADR हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। मैंने बीच में आप लोगों को एक चीज़ भी सिखाई थी कि जो बड़े ट्रेडर्स होते हैं, मैं बहुत ही बड़े करोड़ों के ट्रेडर्स की बात कर रहा हूँ, वो स्पेसिफिकली ADR वाले स्टॉक्स को ही ज़्यादा क्या करते हैं, प्ले करते हैं, क्योंकि उनको एक अंदाज़ा आता है कि अमेरिकन बाजार में यहाँ पे क्या चल रहा है। हमारा मार्केट क्लोज हो जाने के बाद कोई ना कोई न्यूज़ आती रहती है, राइट। तो फिर आप लोग अमेरिकन बाजार चेक कर लेना एंड जो हमारे ADR किस तरीके के हरकत दिखा रहे हैं वो चीज़ जैसे सामने आती है, अप्स एंड डाउन्स उस स्टॉक में कोई हो रहा है कि नहीं कुछ बड़ी न्यूज़ के बाद, फिर जाके नेक्स्ट दिन हमारे मार्केट में क्या हो सकता है उसका भी वो अनुमान लगा के उस तरीके का क्या करते हैं, ट्रेड करके अच्छा खासा मुनाफा भी कमाते हैं। सो आप भी चाहो तो ऐसी चीज़ें कर सकते हो, प्रैक्टिस लगेगी इस चीज़ के लिए। तो ज़रूर आप लोग चाहो तो एक बार स्टडी इनको भी कर सकते हो। सो COFORGE से रिलेटेड बात करें तो बहुत ही कमाल की कंपनी है, ये ऑलरेडी बता चुका हूँ, बहुत ही बढ़िया कंपनी है। एंड चलो एक और नया ADR हम लोगों को यहाँ पे विदेश में अमेरिकन बाजार में यहाँ पे आते हुए देखने को मिलने वाला है। जाते जाते एक छोटा सा और एक होमवर्क देना चाहूँगा, नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, एक बता दिया था कि और कौन से ADR है वो तो आप इजीली बता दोगे, ऐसे कौन से ADR है जो कि अमेरिकन बाजार से डी लिस्ट करवा दिया। यस, हमारे मार्केट की कंपनी वहाँ पे थी और बाद में निकल गए, डी लिस्ट हो चुके हैं। तो आप सर्च कर पाओ तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में यहाँ पे बता सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को पूरा यहाँ पे वीडियो समझ में आया होगा, न्यूज़ क्या है, कैसी है। न्यूज़ कोई बुरी न्यूज़ नहीं है, थोड़ी ना कंपनी अपनी बैंड बजाएगी, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, राइट। वो नेगेटिव माइंडसेट थोड़ा सा हटा दो, पॉजिटिव न्यूज़ है, अच्छी न्यूज़ है, राइट। तो ज़रूर आप चाहो तो इस स्टॉक के बारे में और भी स्टडी कर सकते हो। सो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।